नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे CHANNEL में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बहुत ही बढ़िया वीडियो लेके आया हूँ कि आप अपने EPF खाते से पीएफ को कैसे क्लेम कर सकते हैं घर बैठे ऑनलाइन, जो कि बहुत ही इजी है और बहुत ही छोटी प्रक्रिया भी है। तो मैं स्टेप बाय स्टेप इस प्रेजेंटेशन में आपको बिल्कुल एक एक स्टेप बताऊंगा, तो आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और आप इजीली घर बैठे ही अपना पीएफ क्लेम कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ठीक है, सबसे पहले आपको अपने गूगल के अंदर यूएएन लॉगिन का मतलब कि सर्च करना है। जैसे ही सर्च करेंगे तो आप देख रहे होंगे ये ऊपर एक टैब आएगा। सबसे पहले UAN employee provident fund organisation का एक वेबसाइट है, इसमें क्लिक करना है आपको। ठीक है, जैसे क्लिक कर लेंगे तो ये वाला एक होम पेज ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको यूएएन नंबर डालने के लिए एक ऑप्शन है, पासवर्ड और कैप्चा डाल के आपको साइन इन करना है। ये यूएएन नंबर आपको सभी का EPF से लिंक है, ठीक है, तो वही आपको डालना है। पासवर्ड अगर आप भूल गए हैं तो फॉरगेट पासवर्ड, ये पासवर्ड को सिलेक्ट करके आप स्टेप बाय स्टेप नया पासवर्ड भी जनरेट कर सकते हैं। मैं उस, मैं उस पर नहीं जाऊंगा, मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपको आपका पासवर्ड याद है। तो आपको पासवर्ड डालना है, साइन इन करना है। जैसे ही साइन इन कर लेंगे आप तो सबसे पहले ये वाला पेज ओपन होता है। एक्चुअल में अभी जो ई नॉमिनेशन है वो सबको कंपलसरी मैंडेटरी कर दिया गया है, तो इसलिए ईपीएफओ एक होम पेज पर ही ये मैसेज आपको देता है, तो इसको लेटर कर देना है। ठीक है, मैं एक, एक अनदर वीडियो मैंने एक बनाई है जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि आपको ई नॉमिनेशन भी कैसे ऑनलाइन फाइल करना है, तो वो भी आप मेरे CHANNEL पे जाके चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इसको लेटर करते हैं। तो लेटर करने के बाद आपको ये ऊपर ऑनलाइन टैब के अंदर एक ऑनलाइन सर्विसेज का ऑप्शन आता है, इसमें अपना कर्सर लेके जाना है। जैसे कर्सर लेके जाएंगे आप तो नीचे आपको ये स्क्रॉल डाउन के ऊपर चार ऑप्शन मिलेंगे। आपको ये क्लेम वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। मैंने देखिए इस पे राइट एरो भी, रेड एरो भी बना रखा है। ठीक है, तो जैसे ही इसको ऑन कर लेंगे आप, यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो आपके पास ये वाला पेज आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर अपना पूरा फिल करना है जो आपने लिंक किया हुआ है अपने EPF अकाउंट के साथ। ठीक है, और बाकी सारी जानकारी तो आपको यहाँ पर मैंने हाइड इसलिए की हुई है क्योंकि ये पर्सनल है तो वो डिस्क्लोज नहीं कर सकते हम, पर यहाँ पर आपकी सारी जानकारी भी आएगी, आपका नाम, पता, मोबाइल नंबर वगैरह। ठीक है, तो जैसे ही आप यहाँ पे नंबर डाल के वेरीफाई कर देंगे तो एक नेक्स्ट स्लाइड आएगी। ये कुछ अंडरटेकिंग का आपका साइन इन मान ये मांगेगा, तो आपको येस कर देना है। येस करने के बाद यहाँ पर जहाँ पे आपने बैंक अकाउंट नंबर डाला होगा यहाँ पर उसके आगे एक टिक बन के आ जाएगा ग्रीन, तो मतलब कि आप वेरीफाइड है, आपका अकाउंट वेरीफाइड है। तो इसको करने के बाद जैसी स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जस्ट क्लिक करने के बाद ये एक पेज खुलेगा। इस पेज के अंदर आपका मतलब कि कुछ डेटा यहाँ पर डिस्प्ले हो जाएगा, आपका permanent account number, UAN number वगैरह, और नीचे आएगा कि आप क्लेम किस लिए करना चाहते हैं, I want to apply for, मतलब कि कौन सा क्लेम है, कैसा है। तो इसके यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो ऑप्शन आएंगे ये आएगा PFadvance। तो आप एडवांस का ही यहाँ पर क्लेम कर पाएंगे कि मुझे अपना जो मेरा फंड है उसमें से एडवांस मुझे लेना है, ठीक है। तो जैसे ही इसको सिलेक्ट कर लेंगे आप तो नेक्स्ट स्क्रीन ये आपके सामने ओपन हो जाएगी। इस स्क्रीन के ऊपर आपने ये PFadvance सेलेक्ट कर ही लिया है, तो नीचे जितने ऑप्शन हैं इन सबको फिल करना है। जो मैंने येलो से दिखा रखे हैं ये सभी आपको फिल करने हैं। यहाँ पे आपको सर्विसेज वगैरह, पर्पस, अमाउंट वगैरह, अपना एड्रेस, ये सब करना है। तो स्टेप बाय स्टेप चलिए मैं फॉलो करता हूँ। सबसे पहले आपको सर्विसेज सेलेक्ट करनी है। एक्चुअल में क्या है कि आपके यूएन अकाउंट के अंदर मल्टीपल आपके वो अकाउंट हो सकते हैं। एक यूएन के अंदर दो से तीन पीएफ खाते भी हो सकते हैं। कोई आपका, कोई आपका ओल्ड एम्प्लॉयर है, आपने स्विच कर लिया तो यहाँ पर वो दिखाएगा। तो आपको किसका पैसा विड्रॉ करना है, कहाँ से एडवांस लेना है, यहाँ पर आपका वो सिलेक्शन पूछता है। तो आप अपनी मर्जी से कोई, अगर आपका सिंगल एम्प्लॉय है तो क्या नाम एम्प्लॉयर है तो आपको तो मतलब एक ही ऑप्शन है, वरना कई के कईयों के दो से तीन एम्प्लॉयर भी होते हैं, कोई ओल्ड वाला होता है तो वो सिलेक्ट कर सकता है, ठीक है। यहाँ पे सिलेक्शन करने के बाद आपको नेक्स्ट जो डालना है कि आपका पर्पस क्या है। तो यहाँ पे आप नीचे देख रहे होंगे कि रेड रंग में 90% विड्रॉ सिर्फ रिटायरमेंट पर ही है, या आपकी एज मतलब 45 प्लस है या करके जो भी है, तो ये सब चीज़ें हैं यहाँ पर। बाकी आप और ऑप्शन को सिलेक्ट करके मतलब मैरिज के लिए, हायर एजुकेशन के लिए, कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस के, के को आप सिलेक्ट करके कुछ परसेंटेज 90 से कम वाली निकाल सकते हैं। तो जन तो मैं कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस मतलब कि एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे अमाउंट डालना है, कितना अमाउंट आपको उस खाते से विड्रॉ करना है। यहाँ पे आपको एड्रेस डाल मतलब कि डाल देना है और यहाँ पर आप वही एड्रेस डालिए जो आपका अपडेटेड है तो अच्छा रहेगा। और यहाँ पे आपको स्कैन कॉपी अपनी चेक या पासबुक की, जो आपका बैंक खाता इस यूएन नंबर के साथ लिंक है, उसी बैंक खाते की पासबुक, जहाँ पर आपकी फोटो लगी पासबुक चाहिए, जहाँ पर फोटो भी हो और पूरा आईएफएससी कोड वगैरह सब, अकाउंट नंबर सब मेंशन हो, वो वाले पेज को आपको स्कैन करना है। जस्ट एक ही पेज को स्कैन करना है। और पीडी क्या नाम है, यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट ही अपलोड करनी है, पीडीएफ नहीं करनी है, ठीक है। या आप पासबुक की कॉपी भी खींच के लगा सकते हैं। तो ये करने के बाद आपको ये नीचे जाना है और यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में देख रहे होंगे जहाँ मेरा कर्सर है, यहाँ पे आपको टिक कर देना है, ठीक है। इसको टिक करने के बाद आपको गेट आधार ओटीपी करना है और इसको जैसे ही क्लिक आप करेंगे तो आपके पास इंटर ओटीपी करने का एक टैब नीचे खुल जाएगा। यहाँ पर एक क्या नाम है फिल इन द ब्लैंक्स आ, आ जाएगा, यहाँ पर आपको आधार ओटीपी डालना है। ओटीपी डालने के बाद आपको वैलिड ओटीपी करना है, ठीक है। जैसे ही आप वैलिड कर देंगे तो आपका ये सबमिट ओटीपी एज वेरीफाइड और आपका क्लेम सबमिट हो जाएगा। और यहाँ पे क्लिक here जो मैंने ये येलो किया हुआ है, यहाँ पर क्लिक करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। जो क्लेम का एक्चुअल में जो आपने फॉर्म सबमिट किया है वो एक्चुअल में एक फॉर्म है, ठीक है। उस फॉर्म को पहले लोग ऑफलाइन फिल करते थे, तो ये ऑनलाइन एक्चुअल में आपने जो भरा है ये एक्चुअल में एक फॉर्म ही भरा है, तो उसको आप देख, देख सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये देखिए वो वाला फॉर्म ओपन हो जाएगा जो आपने फिल किया होगा।
तो यहाँ पर आपको वो अटैचमेंट भी दिखाएगा। ये देखिए जहाँ मेरा कर्सर है यहाँ पर अटैचमेंट आपको दिख रही है। ये जो आपने पासबुक या अपनी चेकबुक लगा रखी है वो अटैचमेंट भी नीचे दिखाएगा और जो फार्म आपने भरा है वो भी यहाँ पर दिखाएगा, ठीक है। और और एक चीज़ और है कि इसका तो प्रिंट आप सेव कर ही लेंगे अप, अपने पास फ्यूचर मतलब कि कुछ रेफरेंस के लिए। आप चाहें तो इसको ट्रैक भी यहीं से कर सकते हैं। वापस से अगर आप ऑनलाइन सर्विसेज में जाते हैं तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आता है ट्रैक क्लेम स्टेटस। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर जो अपने पास्ट में जितने भी क्लेम किए होंगे उनकी date, settlement date, submitted date सब आएगी। और यहाँ पर राइट साइड में देखिए जो मैंने रेड रंग का कर रखा है, यहाँ से आप उस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं कि क्या स्टेटस है, क्या मैंने किया था, सब कुछ करके। तो आप ऐसी चीज़ें यहाँ पर कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही ईजी एक कॉन्सेप्ट था कि आप क्लेम कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इस क्लेम करने से पहले ना आपको ई नॉमिनेशन मैंडेटरी है, ठीक है, तो वो जरूर करवा लीजिएगा। और कैसे करना है मैंने उसकी एक वीडियो मैंने बनाई हुई है अपने चैनल पे, तो आप जाके उसको देख सकते हैं। तो यही था ओवरऑल। तो बहुत बहुत थैंक यू. अगर आपको कुछ और पूछना हो तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.